ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी हमारी पौष्टिक पालक की सब्ज़ी, जो कि आयरन से भरपूर है और बच्चों को पसंद आएगी। तो चलिए देखते हैं कि हमने रेसिपी कैसे बनाई है। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं पालक की सब्ज़ी। तो ये देखिए तीन ग्लास हमने पानी ले लिया है जिसको हम बॉयल करेंगे। और ये पालक है हमारी जो कि करीब करीब आधा केजी है। इसको हमने नाप कर नहीं लिया है, बट हाँ आधा केजी है। तो ये देखिए गाइस, अब हम पानी को रखेंगे फ्लेम पर और इसमें लाएंगे बॉयल। पानी को बॉयल कर लेंगे। और देखिए इसमें हम पालक करेंगे ब्लांच। तो ये देखिए हो गया है हमारा पानी गर्म। इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून चीनी। ये देख सकते हैं गाइस। तो अब चीनी भी हम इसमें मेल्ट कर लेंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टेबलस्पून नमक, क्योंकि नमक भी बहुत ज़रूरी होता है। ये चीनी और नमक में ब्लांच करने से ऐसा होता है इसका टेस्ट और सही रहता है और ग्रीन रहती है पालक हमारी। तो इसको देखिए ढक करके हम पालक को बॉयल कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस। चलिए जब तक बॉयल होती है हमारी पालक तब तक हम मसाले देख लेते हैं। तो ये देखिए प्याज, हरी मिर्च, प्याज, लहसुन, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक टमाटर। आप इसमें से जो भी चीज़ ना खाएं वो स्किप कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। लहसुन प्याज आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए इनका बनाते हैं पेस्ट। तो ये देखिए पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए गाइस हमारी पालक हो चुकी है बॉयल, अभी हुई नहीं है बट इसको हम देखिए नीचे वाली पालक को ऊपर कर देंगे और ऊपर वाली पालक को नीचे, जिसकी जिसकी वजह से सारी पालक हमारी अच्छे से बॉयल हो जाए। तो देखिए इस तरह से कर देते हैं। गाइस एक बात और, क्योंकि पालक में आयरन होता है जो कि खून के लिए, खून बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है, तो बच्चों को खिलाना भी ज़रूरी है। पालक की दाल वगैरह बच्चे नहीं खाते, मगर इस तरह से सब्ज़ी बनाने से बच्चे पालक की दाल बहुत, पालक की सब्ज़ी बहुत अच्छे से खाएंगे। तो इस तरह से हम बॉयल कर लेंगे। तो देखिए ये लगभग लगभग ब्लांच हो, हो जाएगी। ये देखिए गाइस ब्लांच हो चुकी है हमारी। अब देखिए बॉयल भी अच्छे से आ रहा है। तो हम फ्लेम करेंगे बंद और इसको हम निकाल कर रख लेंगे अलग, क्योंकि इसको हम करेंगे ठंडा और जो इसमें बचा हुआ पानी है उसको हम करेंगे आगे सब्जी की ग्रेवी में इस्तेमाल। और अगर आप ग्रेवी में नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसका सूप बना सकते हैं या आटा डो लगा सकते हैं आटे का। तो चलिए देखते हैं, हम इसको करेंगे ठंडा। ये देखिए पानी बच गया हमारा, तो उसको ग्रेवी में इस्तेमाल करेंगे हम। तो उसको रखते हैं।
और अपनी पालक को हम कर लेते हैं ठंडा। तो ये देखिए गाइस, हमारी पालक हो चुकी है ठंडी। तो हम इसको करेंगे, इसका पानी जो है वो हाथ से ऐसे करके स्क्रीच करेंगे, जिससे कि इसका पानी जितना एक्स्ट्रा है वो भी निकल जाए हमारा। तो इसी तरह से दबा दबा के अच्छे से कर लेंगे, क्योंकि अगर इसमें अगर अधिक पानी रह जाएगा तो हमें इसको फ्राई करने में काफ़ी समय लगेगा। तो ये देख सकते हैं ये हमारा हो चुका है। तो इसी तरह से हम सारा निचोड़ लेंगे। और ये देखिए निचोड़ लिया तो पानी बचा, तो इसको भी उसी में हम ऐड कर लेंगे पानी में ही अपना, क्योंकि इसमें भी पौष्टिक है। देखिए ये हमने पालक को कर लिया है ग्राइंड। तो आप रखेंगे फ्लेम पर अपनी पैन, इसमें डालेंगे पाँच से छः स्पून के करीब ऑयल, क्योंकि इसमें ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है क्योंकि पालक को हमें भूनना पड़ता है। तो अब इसमें डालेंगे हम हींग दो से तीन पिंच, क्योंकि ऐसी सब्जियों में हींग की मात्रा अच्छी होती है, अच्छी लगती है ये। अब इसमें हम ऐड करेंगे पालक अपनी, इसको ले कर लेंगे, भून लेंगे इसको। ये देखिएगा सारी डालकर चलाते हुए भून लेंगे अच्छे से। और आप इसका कलर देख सकते हैं कि पालक में चीनी और नमक डालने की वजह से हमारी पालक का जो कलर है वो बहुत बहुत जैसा था वैसे ही बहुत अच्छा सुंदर लग रहा है। तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है पालक का कलर। इसी तरह से हम चलाते हुए भून लेंगे। तो देखिए गाइस हमारी पालक भुन चुकी है और ये सब इतनी जल्दी हुआ, कलर भी हल्का सा और डार्क हो गया है और क्वांटिटी में पालक हमारी हो गई है कम। तो उसको निकाल कर रख लिया है और हमने इसमें फिर से चार से पाँच स्पून ऑयल डाला है, उसको कर लिया है। ये देखिएगा इसमें हमने डाल दिया है ज़ीरा और अब इसमें हम डाल दिए हींग दो पिंच। और अब जो हमने पेस्ट बना कर रखा था हम वो इसमें ऐड करेंगे और इसको भी हम भून लेंगे अच्छे से। एक बात और गाइस, हम ये सारी सब्जियाँ मस्टर्ड ऑयल में बना रहे हैं और कोशिश आप ये करें कि मस्टर्ड ऑयल में बनाएं तो मस्टर्ड ऑयल को पकाना बहुत ज़रूरी होता है। इतना पकाएं कि ऑयल से धुआं निकलने लगे, उसके बाद में मसाले ऐड करें। ठंडा करके, ऑयल को ठंडा करके फिर मसाले ऐड करें, तो इससे ये ख़राब नहीं होगा। तो देखिएगा जब हम कुछ फ्लेवरफुल मसाले यूज़ करेंगे, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर आधा आधा स्पून, मिर्च, कश्मीरी मिर्च पाउडर, तो ये भी हमने हाफ स्पून लिया हुआ है। लाल मिर्च पाउडर थोड़ा लिया हुआ है क्योंकि हमने मसाले में ग्रीन मिर्च पीस रखी थी। आप मिर्च अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। बस इतनी कम इंग्रेडिएंट से हमारी सब्जी बनकर रेडी हो जाएगी। तो देखिएगा ये हमारा मसाला भुन चुका है और अब हमने इसमें पालक भी ऐड कर दी है अपनी।
एक बात और गाइस, ये जो सब्ज़ी बनती है टेस्टी तो है ही है, और दूसरी बात ये है कि ये समय बहुत बचाती है, क्योंकि अगर आपने पालक ब्लांच करके रख ली है और आलू तो रख लिए हैं बॉयल करके, तो बहुत जल्दी बनती है, क्योंकि बस पालक और मसाले भूनने में टाइम लगता है, बाद बाकी कोई दिक्कत नहीं। देखिए पाँच से छः आलू रखे थे, वो भी हमने तोड़ के डाल दिए हैं। और गाइस जो पानी जो बचा था पालक का, वही हमने इसमें यूज़ किया हुआ है। तो देखिए अभी एक बाउल पानी हमने यूज़ किया हुआ है। अब ये देखिए गाइस दूसरा बाउल हम यूज़ कर रहे हैं। आप जितनी थिक चाहें, जितनी ग्रेवी की चाहें उतनी ग्रेवी की आप बना सकते हैं। ये जो सब्ज़ी है तो वो राइस के साथ, चपाती के साथ बहुत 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 अच्छी जाती है। पूड़ियाँ हैं, पराठे हैं, आप जिसके साथ खाना चाहें आप उसके साथ खाएं, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो ये देखिए गाइस अब इसको हम बॉयल कर लेंगे। ये देखिए गाइस पालक का पानी गर्म था, इसकी वजह से हमारी सब्ज़ी में बॉयल बहुत जल्दी आ गया है। और बस अब इसको दो मिनट पकाएंगे और उसके बाद में हम करेंगे सर्व। गाइस ये सब चीज़ें पकी हुई हैं, पानी भी बॉयल है, पका हुआ है, तो बहुत जल्दी ये सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाती है। हमारे इस तरीके से बनाएं तो बहुत जल्दी रेडी होगी। तो ये देखिए गाइस बन चुकी है। तो अब इसमें हम यूज़ करेंगे गरम मसाला और फिर करेंगे सर्व। तो ये देखिए गाइस गरम मसाला हमने डाल दिया है। आप धनिया चाहें तो आप धनिया ऐड कर सकते हैं, बट वो खुद ही इतनी ग्रीन है कि उसमें धनिया दिखाई नहीं देगी, इसलिए हमने नहीं यूज़ करी है। आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं धनिया पाउडर। तो ये गाइस देखिए हम इसको करेंगे सर्व। इतनी यम्मी, इतनी टेस्टी सब्जी बनकर हमारी तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। अगर हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं आपको तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। और अगर आपको कोई और भी रेसिपी जाननी है या देखनी है तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा, हम आप लोगों के लिए वो ले करके आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank.